हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है INVESTLEARN चैनल पे। मैं हूं आप सबका दोस्त सी ए शुभम। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को जरूर दबा दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे बेहतरीन शेयर्स के अपडेट आप लोगों के पास सबसे पहले आएंगे और आप हमारे प्यारे से परिवार का हिस्सा भी बन जाएंगे। फ्रेंड, आज का हमारा वीडियो SBI cards के ऊपर होने वाला है। मतलब ये शेयर तो मैं तो बोलूँगा कि पीएनबी जैसे बैंक था उसने वेल्थ डिस्ट्रॉय करी तो उसके अंदर पता था फ्रॉड है, बट एसबीआई इतना चल रहा है और SBI card इतनी वेल्थ डिस्ट्रॉय कर रहा है। मतलब आज से तीन या चार साल पहले इसका आईपीओ आया था, सात सौ पचपन रुपए का इसका आईपीओ आया था और आज के बाद ये साढ़े मतलब सात सौ पंद्रह रुपए का आईपीओ मिल रहा है। मतलब SBI card जैसा, एसबीआई जैसा ब्रांड और SBI card जो सिंगल सोली लिस्टेड कंपनी है उसकी अगर इतनी ज़्यादा बुरी हालत है तो मतलब एक सोचने वाली बात है। तो इसे तो परफेक्ट वेल्थ डिस्ट्रॉय का अवार्ड भी मैं देना चाहूँगा। सात सौ पंद्रह रुपीज़ का शेयर, और जब शेयर गिरता है तो बिल्कुल शर्म नहीं करता है गिरने में, बेधड़क बेशर्मों की तरह गिरता है। मार्केट कैप इसका सिक्सटी सेवन थाउजेंड करोड़ हो चुका है, जो लगभग लगभग सीधा एक लाख करोड़ चल, चला करता था जब इसका हजार रुपए का प्राइस था। ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ ईपीएस इसका बाईस रुपए का है और सेक्टर का पी छत्तीस है और इतना गिरने के बाद आखिर इसका पी नीचे डाउन आ गया है। और ये देखिए एक टाइम पे शेयर नाइन नाइन्टी नाइन, तीन साल पहले आज से मैं आपको अगर दिखाऊं तो ग्यारह साढ़े ग्यारह सौ सौ रुपये का अच्छा खासा रिटर्न इसने दिया था। बट अब तो शेयर के अंदर मतलब ऐसा लग रहा है कि कहीं ये शेयर डीलिस्ट ना हो जाए। मेरे को तो इतना डर भी लगता है, मतलब आप समझ सकते हो, वैसे इतना बुरा ज़्यादा शेयर तो नहीं है, बट इस शेयर ने परेशान कर दिया है। बात करें, देखिए ये सारा रुपीज इन करोड़ है तो थोड़ा क्वालिटी ऐसी है इसके अंदर, मैं क्या ज़्यादा आपको नहीं बता सकता, फिर भी मैं आपको अलग से लिख के भी बता दूंगा। तो सोलह सौ करोड़ रुपए इनकी इंटरेस्ट इनकम है, जो लास्ट क्वार्टर के अंदर one four eight four crore की थी और लास्ट ईयर थी one two seven three crore रुपए की। फीस एंड कमीशन इनकम, मतलब हर किसी के credit card annual fees free में आ रहे हैं, बट ये लोग तो फिर भी देते नहीं है, तब भी शेयर इतना ज़्यादा गिर रहा है। सत्रह सौ करोड़ रुपए का एनुअल इनकम इनका फीस एंड कमीशन से है, जो लास्ट क्वार्टर के अंदर सोलह सौ दस करोड़ था और लास्ट ईयर वन फोर फाइव सेवन था। सेल ऑफ सर्विसेज जैसे अदर सर्विसेज हैं, बैंक्स की कुछ सर्विसेज दे दी, जैसे आपको कोई इंश्योरेंस भेज दिया, हेल्थ इंश्योरेंस भेज दिया, ये उससे सर्विसेज हैं, तो छियालीस करोड़ रुपए की वो सर्विस है। लास्ट क्वार्टर के अंदर चालीस थी और लास्ट ईयर थर्टी सेवन थी। और business development and incentive scheme जैसे रिवॉर्ड स्कीम्स वगैरह कुछ हो गए, जैसे समझ लीजिए आपको हज़ार रुपये का रिवॉर्ड दे देते हैं, बीपीसीएल वगैरह से इन लोगों के टाई अप्स हैं, तो ये बिजनेस डेवलपमेंट इंसेंटिव स्कीम्स है, तो एक सौ अस्सी करोड़ रुपए का रेवेन्यू वहाँ से आ गया और ये इंश्योरेंस का कमीशन इनकम एक करोड़ का इनका यहाँ से आते हुए देखने को मिल रहा है।
फाइनेंस कॉस्ट वगैरह छोड़ के सीधा मैं अब आपको नेट प्रॉफिट की तरफ लेके चलता हूँ। प्रॉफिट देखिए 509 करोड़ आया है, जो लास्ट क्वार्टर 386 करोड़ था और लास्ट ईयर पाँच सौ पच-, लास्ट क्वार्टर 525 करोड़ था। मतलब 500 करोड़ रुपए का प्रॉफिट हर क्वार्टर के अंदर आ रहा है। वैसे तो इतना ज़्यादा बुरा नहीं है, बट ओके है। दो रुपये, अ, ये देखिए अगर बी, अ, बेसिक, अ, ये अर्निंग पर शेयर की बात करें तो पाँच रुपये एक, अभी हमारे जो आप सात सौ रुपये का शेयर होल्ड करते हैं, एक शेयर पे पाँच रुपये इस शेयर ने कमाया है, जो लास्ट क्वार्टर के अंदर पाँच रुपये पचास पैसे कमाया था और लास्ट ईयर चार रुपये दस पैसा कमाया था। तो ये अर्निंग पर शेयर इसकी थोड़ी सी हमें कम देखने को मिलती है। तो साल भर में एक शेयर पे बीस रुपए की आमदनी ये शेयर कर देता है। लास्ट अगर 10 साल का एनालिसिस करें तो 2013 के अंदर 1008 करोड़ रुपए का रेवेन्यू था, जो 12,000 करोड़ हो गया है। इंटरेस्ट 210 करोड़ था, जो अब 1400 करोड़ हो गया है। और नेट प्रॉफिट 136 करोड़ था, जो आज के टाइम में पूरे साल का 2200 करोड़ रुपीस हो गया है। रिटर्न तो इसकी नेगेटिव है। फिनटेक कंपनीज की बैलेंस शीट हम स्क्रीनर से एनालाइज नहीं कर सकते हैं। और प्रमोटर्स के पास ये देखिए, इन्होंने लगातार अपनी कभी शेयर होल्डिंग बढ़ाते हैं, कभी ये घटाते हैं। और ये मेरे को पर्सनली ऐसा नहीं होना चाहिए। एसबीआई की रेप्यूट को थोड़ा सा मतलब देखना चाहिए कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, अपनी शेयर होल्डिंग घटा रहे हैं धीरे धीरे, या तो एकदम घटा दो आप या एकदम बढ़ा दो। तो थोड़ा सा मतलब वो तो धीरे धीरे अपनी थोड़ी बहुत शेयर होल्डिंग घटा रहे हैं। और एसबीआई ये बेच रही है, एसबीआई बैंक और एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस कंपनी खरीद रही है और वो भी कभी बेच रही है। तो थोड़ा सा मेरे को समझ नहीं आ रहा है ऐसा क्यों हो रहा है, ये अच्छी प्रैक्टिस नहीं होती है। देखिए एफ I I ने तो अपनी शेयर होल्डिंग चार परसेंट से बढ़ाकर सीधा नौ परसेंट कर ली। उन्हें तो पता ही है कि ये शेयर जब ये बारह सौ तेरह सौ रुपये आएगा हम इसे निकाल देंगे। और डी I S ने तो लगातार कमाल कर दिया है, sixteen point seven two percent की शेयर होल्डिंग इसके अंदर कर ली है जब से इसका प्राइस गिरना स्टार्ट हुआ है, जिसमें एल I C ने लगातार इसके अंदर हिस्सेदारी बढ़ाई है, three point four seven percent की इसके अंदर हिस्सेदारी है। ICICI Prudential long term equity fund की 2.44 है और मिराई एसेट का 1.84 है, निप्पॉन लाइफ इंडिया की 2.01 है, H D F C trust की 1.76 है, D S P tax saver की 1.01 है। बाकी पब्लिक के पास ये कार्लेस के पास 3.09 है और 5% की शेयर होल्डिंग कुल इस पब्लिक के पास है। तो देखिए शेयर तो बहुत अच्छा है और बड़े शेयर्स के अंदर थोड़ा सा पेशेंस रखना ही पड़ता है, क्योंकि जब रिटेल इन्वेस्टर परेशान होके 1 या 2% हिस्सेदारी खाली रख लेता है और जब वो बढ़ते हुए देखेगा कि शेयर के अंदर तो रोज ही अपर सर्किट लग रहे हैं, तो वो अभी सात सौ रुपये का ना खरीद के रिटेल इन्वेस्टर हजार रुपये पे खरीदता, मतलब बढ़ चढ़ते हुए शेयर्स को रिटेल इन्वेस्टर खरीदना बहुत वैल्यू करते हैं, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर्स को वैल्यू बाइंग समझ नहीं आती है। तो देखिए अब ये वैल्यू बाइंग हमें इस शेयर को कर कर रखना है, जितना गिरे उतना ही खरीदना है, क्योंकि एसबीआई का बहुत बड़ा ब्रांड नेम इसके साथ लगा हुआ है और जब ये बढ़ना चालू होगा तो कोई इसे रोक नहीं पाएगा।
तो thank you friend for watching this video till the end. आपको इस शेयर को बाय कर कर चलना है। और मतलब अभी तो मेरे को लग नहीं रहा है कि इसकी करेक्शन रुकने वाली है, बट आपको हर लेवल पे इस शेयर को खरीदना होगा। मैं तो यही बोलूँ आपसे कि आप इस शेयर को बाय करते रहिए, आपको ये बहुत ही अच्छे रिटर्न्स बनाकर देगा। तो thank you friend, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर ऐसे ही बेहतरीन शेयर के एनालिसिस के साथ।